hello friends, Rekha ki rasoi channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं मॉनसून स्पेशल अरबी के पत्ते की सब्जी की recipe लेकर आई हूँ। ये सब्जी इस मॉनसून एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। साथ ही मैं इस सब्जी की कुछ सीक्रेट टिप्स भी शेयर करूँगी, जिससे आप इस सब्जी को जब बनाएंगे, खाएंगे तो गले में खराश भी नहीं होगी और इतनी टेस्टी ये सब्जी बनेगी कि फ़िश करी भी फेल है इस सब्जी के आगे। तो फ्रेंड्स, यदि आपको हमारे वीडियोज़ अच्छी लगती हो, हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हो, तो वीडियो के नीचे लाइक के बटन को क्लिक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आपके अपने चैनल Rekha ki rasoi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आज की ये सब्जी मानसून स्पेशल अरबी के पत्ते की सब्जी है। बहुत से लोग तो इसे बनाते हैं और बहुत से लोग जानते भी नहीं हैं, तो एक बार इसे आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा ताकि मैं कुछ सीक्रेट भी आपके साथ शेयर करूँगी। ये देखिए, मैंने अरबी के कुछ पत्ते को ले लिया है। इस सब्जी को बनाते समय आपको हरे वाले पत्ते का यूज़ करना है, पीले पत्ते का भी यूज़ बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो ये पत्ते हमारी सॉफ्ट होनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं इसके पीछे वाले डंठल को बहुत अच्छे तरीके से कट करके हटा देनी है, क्योंकि यदि ये डंठल रह जाएगी ना तो आपकी सब्जी में जब आप खाएंगे तो आपके गले में खराश होना शुरू हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको उस डंठल को बहुत ही सावधानी से अच्छे से कट करके हटा लेना है। उसके बाद मैंने सारे पत्ते को अच्छे से एक एक करके वॉश कर लिया है, क्योंकि बरसात का मौसम है और हरी पत्तेदार सब्जियों में कुछ कीड़े वगैरह होती है, तो उसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इस सब्ज़ी को बनाने के लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले एक घोल तैयार करूँगी। घोल तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल बेसन ले लिया है। अब इसमें मैं कुछ बेसिक मसाले यूज़ करूँगी। टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं सबसे पहले यहाँ पे नमक ऐड कर रही हूँ। चौथाई चम्मच भर मैं यहाँ पे हल्दी का पाउडर ऐड कर रही हूँ और आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर ले लिया है। इसी के साथ मैं यहाँ पे एक चम्मच लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड कर दे रही हूँ। अब इन सारी चीज़ों को मैं एक विस्कर की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो ये देखिए, मैंने सारे मसालों को बेसन के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे मैं थोड़ी-थोड़ी पानी डालकर इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेती हूँ। याद रहे, ये घोल जो आप बना रहे हैं ना, ये बिल्कुल ही गाढ़ी होनी चाहिए। पतली घोल बना लेंगे तो ये सब्ज़ी आपकी परफेक्ट नहीं बन पाएगी। तो इस बेसन के घोल को हमें गाढ़ा ही रखना है। तो देखिए, हमारी घोल की कंसिस्टेंसी इस तरीके की होनी चाहिए। ये घोल बिल्कुल भी पतला नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे मैं एक थाली में अरबी के एक पत्ते को रख लेती हूँ और इस पे मैं बेसन की घोल जो बना करके रखी थी ना, इसकी मैं पतली सी लेयर चारों साइड में बिछा देती हूँ। अब इसके ऊपर मैं दूसरे पत्ते को रख लेती हूँ। इस तरीके से हमें बिछा लेनी है। इसके ऊपर भी मैं बेसन का पतला सा लेयर लगा दे रही हूँ। लेयर हमें बहुत ज़्यादा मोटी नहीं लगानी है, पतली पतली लेयर लगाते जानी है और ऊपर से एक एक पत्ते को मैं चिपकाती जाती हूँ। तो कम से कम यहाँ पे मैं इसी तरीके से आठ पत्ते को चिपका करके उस पर बेसन का लेयर लगा चुकी हूँ। और इसी तरीके से मैंने एक दूसरी भी थाली में इसकी लेयर तैयार करके रख ली है। अब हमें इसकी पत्तों की रोल बनानी है। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेती हूँ। इस तरीके से घुमा घुमा कर मैं इसे रोल के जैसे फोल्ड कर देती हूँ। तो ये देखिए, बहुत ही परफेक्ट हमारी ये रोल बन करके तैयार हो चुकी है। और अब यहाँ पे मैंने अरबी के जो सबसे बड़े वाले पत्ते थे ना, उसे मैंने बचा करके रख लिया था, ताकि इसे मैं अच्छे से सेफ्टी से इसे कवर कर सकूँ। यहाँ पे मैं नीचे में दो पत्ते को लगा रही हूँ और इसके साथ मैं इस, इसे अच्छे से कवर कर दूँगी, ताकि ये जब हमारे ये जो अरबी के पत्ते वाली रोल को जब मैं स्टीम करूँ ना, तो ये खुल करके इसके बेसन बाहर ना आ जाए। उसकी सेफ्टी के लिए मैं यहाँ पे ऊपर से दो पत्तों से इसे कवर कर दे रही हूँ। इसे और भी ज़्यादा सेफ करने के लिए मैं यहाँ पे थोड़ी सी धागे का यूज़ करके आपको दिखा रही हूँ। अगर इस तरीके से आप धागे से लपेट देंगे ना, तो ये कभी भी खुलेंगे नहीं स्टीम होते समय और ये परफेक्ट आपकी ये रोल स्टीम हो जाएगी। तो इस तरीके से मैंने इसे थोड़ा सा सेफ्टी के लिए धागे से बांध दिया है। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई में दो लीटर भर पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें मैं अरबी के पत्ते के जो रोल तैयार करके रखी थी ना, तो दोनों रोल को मैं इसमें स्टीम होने के लिए डाल देती हूँ। यदि आप चाहें तो आप इसे स्टीमर में भी स्टीम कर सकते हैं, बट मैं इस तरीके से इसे कढ़ाई में ही रोल को स्टीम कर लेती हूँ और इसे ढक करके मैं सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से स्टीम होने देती हूँ। अब चलिए इसकी ग्रेवी के लिए मैं यहाँ पे कुछ मसाले तैयार कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे चार चम्मच सरसों के दाने ले लिए हैं। इसी के साथ मैं यहाँ पे दो लहसुन ले रही हूँ, इसके छिलके को मैंने हटा दिया है, और एक चम्मच साबुत जीरा ले लिया है। अब यहाँ पे एक कप पानी डालकर हमें इसका बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेना है। तो ये देखिए हमारी लहसुन और सरसों का पेस्ट तैयार हो चुका है। अब हमारी सब्जी में हल्की सी खटास लाने के लिए, और जब तक आप इस सब्ज़ी में खटास नहीं डालेंगे तो ये सब्ज़ी खाने पर आपके गले में खराश हो सकती है, इचिंग हो सकती है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ खटाई इसके साथ ही पीस लिया है। यदि आपके पास अमचूर है तो आप उसे डाल सकते हैं, और वो भी नहीं है तो आप यहाँ पे इमली के बीज को निकाल करके उसका पल्प इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए इधर हमारी ये रोल जो मैंने स्टीम होने के लिए रखी थी वो अच्छे से स्टीम हो चुकी है, तो उसे मैंने निकाल लिया है। और ऊपर से जो मैंने दो पत्ते एक्स्ट्रा लगाए थे ना, उसे मैंने हटा दिया है, और जो धागे से कवर किया था उसे भी हटा दिया है। अब मैं इसे थोड़ा सा ठंडा होने देती हूँ और ठंडे होने के बाद मैं इसकी स्लाइसेस कट कर लूँगी। तो ये देखिए हमारी ये जो रोल है ठंडी हो चुकी है, हल्की सी ठंडी हो चुकी है। तो मैं इसे एक नाइफ़ की मदद से अच्छे से कट कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी बिल्कुल ही फ़िश करी की जैसे दिखती भी है और खाने में भी लगती है जैसे फ़िश करी ही आप खा रहे हो। तो इस तरीके से मैं इसके सारे पीसेस को कट कर लेती हूँ। तो ये देखिए हमारी पीसेस कट हो चुकी है। यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दी है और ये सारे पीसेस को मैं इसमें तल लूँगी। तो एक बार में जितनी पीसेस आ पाई है मैंने फ्राई होने के लिए रख दी है और इसे उलट पलट कर मैं चारों साइड से अच्छे से फ्राई कर लूँगी।
तो ये देखिए, हमारी ये जो स्लाइसेस थी वो अच्छे से फ्राई हो चुकी है। मैंने इसे अच्छा से फ्राई कर लिया है ताकि इसमें कोई भी कच्चापन ना रह जाए। अब यहाँ पे हमारी कढ़ाई में देखिए थोड़ी सी ऑयल बची हुई थी, तो मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच और ऑयल ले रही हूँ, क्योंकि अब हमें ग्रेवी बनानी है। तो ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल ले लिया है। अब यहाँ मैं चौथाई चम्मच पंचफोरन ऐड कर रही हूँ और हल्के से हल्दी के छींटे डाल दे रही हूँ ताकि तेल के छींटे चारों साइड में ना आए। इसी के साथ मैं यहाँ पे बारीक कटा हुआ एक प्याज ऐड कर दे रही हूँ। ये प्याज यहाँ पे बिल्कुल ही ऑप्शनल है, यदि आपको प्याज पसंद है तो आप यहाँ पे ऐड कीजिए, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पे मैं प्याज को गोल्डन होने तक भून लेती हूँ और जैसे ही प्याज हमारी भुन जाएगी तो यहाँ पे जो मैंने लहसुन और सरसों का जो पेस्ट बना करके रखा था ना, उसे मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो ये हमारी ग्रेवी तैयार हो रही है और ग्रेवी तैयार करने के लिए हमें मसालों को बहुत ही अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे भूनना है। यहाँ पे देखिए मैंने ग्रेवी में हल्दी का पाउडर ऐड कर दिया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे नमक भी ऐड कर दे रही हूँ। नमक हमें बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है क्योंकि मैंने नमक इसके जो पकौड़े तैयार की है उसमें मैंने डाल करके रखे हैं। तो नमक हमें बहुत ही सावधानी से डालने हैं कि बहुत ज़्यादा नमक ना हो जाए। तो ये देखिए हमारे मसाले भुन रहे हैं। तो इसी के साथ मैं यहाँ पे एक चम्मच धनिया का पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर मैं यहाँ पे ऐड कर दे रही हूँ। तो और बस हमें इसमें और कोई भी मसाले ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही बेसिक मसाले में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी बनती है। इसके सामने फ़िश करी भी फेल है। आप एक बार इस सब्ज़ी को बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इस मानसून में। और ये सब्ज़ी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। तो ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं। तो मैं यहाँ पे हल्की से पानी के छींटे डालकर मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और अब आपको यहाँ पे जितनी ग्रेवी रखनी है आप उतनी यहाँ पे पानी ऐड कर सकते हैं। हमें यहाँ पे मसालों को बहुत ही अच्छे तरीके से भून लेना है ताकि सरसों और लहसुन का कच्चापन जो होता है ना वो निकल जाए। तो ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से रेडी हो चुकी है। तो अब मैं यहाँ पे ग्रेवी में पानी ऐड कर दे रही हूँ। यहाँ पे आप जितनी पतली ग्रेवी रखना चाहते हैं उतना पानी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे दो गिलास पानी ऐड कर रही हूँ जो कि बिल्कुल ही परफेक्ट होगी हमारे ग्रेवी के लिए। तो एक गिलास मैंने डाल दिया है और ऊपर से मैं एक गिलास और ऐड कर दे रही हूँ। और अब हमें अच्छे से उबाल लानी है हमारी ग्रेवी में। तो इसे उबाल आने के बाद मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से कुक होने दूँगी। और जब हमारी ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी तो यहाँ पे जो मैंने अरबी के पत्ते को जो पकौड़े बना करके रखे हैं उसे मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो ये देखिए हमारी ग्रेवी हल्की सी गाढ़ी हो चुकी है और हमारे ये पकौड़े भी तैयार है। तो बस तैयार पकौड़े को मैं इस उबलती हुई ग्रेवी में ऐड कर दूँगी।
और ये लीजिए, हमारी मानसून स्पेशल फ़िश करी बन कर के तैयार हो चुकी है और आप इसका मज़ा ले सकते हैं। तो ये देखिए, हमारी सब्ज़ी बन कर के रेडी हो चुकी है और अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। ये देखने में लग रही है ना, बिल्कुल फ़िश करी है। तो बस खाने में भी इसका टेस्ट फ़िश करी के जैसी ही होती है। और जो लोग नॉन vegetarian हैं उसके लिए ये सब्ज़ी बहुत ही यम्मी है। आप एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। और अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमें सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.